Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Centre. Political science, polity, civics, जो भी आप इसको बोलते हैं। सो, यहाँ पे हमारी पहली बुक चल रही है। अब इसमें हमारा chapter 3 आज स्टार्ट होगा, that is election and representation. हमारे प्लेलिस्ट में ऑलरेडी इंग्लिश, इंग्लिश की सीरीज चल रही है क्लास 11th की। क्लास 11th की हिस्ट्री ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, उसका सेकेंड लास्ट चैप्टर चल रहा है। और ज्योग्राफी की भी सीरीज चल रही है, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो वो चैनल की प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है। पूरा अच्छे से उसको लगाने की कोशिश की गई है। और अब ये पॉलिटी, पॉलिटी में हम सोच रहे हैं बहुत जल्दी से जल्दी इस सब्जेक्ट को फिनिश किया जाए ताकि हम साइकोलॉजी भी स्टार्ट कर सकें। सो ELECTION AND REPRESENTATION. अब देखिए, ELECTION और REPRESENTATION से पहले एक कंसेप्ट समझने की ज़रूरत है। देखिए, थोड़ा बहुत तो आइडिया में है ही ELECTION क्या होता है, लोग REPRESENTATION कैसे होता है, दुनिया भर की तमाम चीज़ें, पर बहुत सारी चीज़ें हमको नहीं पता है जो हमको इस चैप्टर में पता लगेंगी। सो ये कह रहे हैं कि क्या आपने कभी चेस खेला है? चेस में जो घोड़ा होता है वो ढाई चाल चलता है, राइट? हाथी सीधा चलेगा, क्वीन कहीं भी चल सकती है। तो अगर मान लो ऐसा हो कि जो घोड़ा है, जो ब्लैक नाइट है, वो सडनली स्ट्रेट चलने लगे rather than two and half squares, तब आप क्या करोगे? भाई पता ही नहीं चलेगा मैं ऐसी सिचुएशन में। या मान लो कोई क्रिकेट खेल रहा है बंदा और क्रिकेट टीम खेल रही है, एम्पायर ही नहीं है तो रूल्स कहाँ से होंगे, रेफरी ही नहीं है। तो सब जगह सब सिस्टम को मेंटेन करने के लिए कुछ बेसिक रूल्स की ज़रूरत होती है। अब ये जो बेसिक डिसीजंस हैं ये बहुत इम्पॉर्टेंट हैं किसी भी काम के सक्सेसफुल होने के लिए। अब जैसे अगर हम इलेक्शंस की ही बात करें, ठीक है, तो इलेक्शंस के भी कुछ ऐसे रूल्स होने चाहिए जो हम सबको इजीली पता होने चाहिए, हम सबको उसकी रीच होनी चाहिए और वाइडली एक्सेप्टेबल होने चाहिए। तो ऐसे ही इलेक्शंस के कुछ रूल्स के बारे में, हमारे इंडिया में कैसे इलेक्शंस होंगे, कौन-कौन से डिफरेंट मेथड्स होते हैं इलेक्शंस के, क्यों ज़रूरी हैं और क्या चीज़ इसके अंदर दे रखी है। सबसे पहले तो हमारे Constitution में इलेक्शंस का जो टोटल प्रोसीजर है वो डिफाइन नहीं है। जी हाँ, हमारे Constitution में टोटल प्रोसीजर डिफाइन नहीं है, बट फिर भी उसके अंदर क्या चीज़ बोली गई है, उसमें हमारे Constitution में बोला गया है कि आप किस टाइप से ये करा सकते हो, किस टाइप से करा सकते हो, मतलब किस टाइप से इन द सेंस कि किन बेसिक बातों का आपको ध्यान रखना है ELECTION कराने में। ठीक है, बहुत ही कुछ ऐसे कंसेप्ट्स हैं जो समझने में बहुत प्रॉब्लम होती है बच्चों को। हम कोशिश करेंगे उसको बहुत इजी तरीके से समझने का कोशिश करें।
सो, दो सवाल उठता है कि क्या डेमोक्रेसी हो सकती है बिना ELECTION के, या क्या ELECTION हो सकता है बिना डेमोक्रेसी के? सो डेमोक्रेसी का मतलब क्या है? डेमोक्रेसी दो वर्ड से बना है, demo means people, cracy means rule. तो जो डेमोक्रेसी है उसको मेंटेन रखने के लिए इलेक्शंस बहुत ज़रूरी हैं। दूसरा क्वेश्चन ये क्या कह रहा है कि क्या ऐसे भी इलेक्शंस होते हैं जो बिना डेमोक्रेसी के होते हैं? हाँ बेटा, बिल्कुल होते हैं। आप चाइना में देखिए, चाइना के अंदर क्या है, वहाँ पे इलेक्शंस होते हैं बट जीतती हमेशा एक ही पार्टी है, क्योंकि उसके जो कैंडिडेट्स होते हैं वो एक ही पार्टी के खड़े होते हैं, बस नाम का ELECTION होता है वहाँ पे। सो, इस, इसके बारे में ही पूरा डिस्कशन अभी हम देखने वाले हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बताता है कि क्या एक तरीके से नेसेसिटी है REPRESENTATION होने में लार्ज डेमोक्रेसी में। अब देखिए, इंडिया की पॉपुलेशन लगभग 130 करोड़ है, तो अगर कोई डिसीज़न लेना है, कोई इंस्टेंट डिसीज़न लेना है, तो 130 करोड़ की र-, राय ले पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इंडिया के अंदर हम क्या करते हैं, हम रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम देखते हैं। रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम कैसे कि जो मान लो आपका ये एरिया है, जैसे ये मेरा एरिया है, मान लीजिए मेरठ, ठीक, अब या फिर मेरठ के आसपास का एरिया, जिसको वो वन कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर देते हैं। अब इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक जो एमएलए होता है या एमपी होता है वो चूज हो, चूज होता है। तो मान लो यहाँ से कोई एमपी चूज हुआ, अब वो एमपी चूज कैसे होता है? हमारे डायरेक्ट वोट करने से। जिस बंदे को हम ज़्यादा वोट करेंगे वो कौन बनता है? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है। अब देखिए बड़ी कंफ्यूजन है बहुत सारी चीज़ों में। लोकसभा क्या होता है, राज्यसभा क्या होता है, विधानसभा क्या होता है, विधान परिषद क्या होता है, एमएलए कौन होता है, एमपी कौन होता है, उफ दिमाग खराब। अब देखिए ये हमारा कंट्री है इंडिया, ठीक, पूरा कंट्री है इंडिया। अब इंडिया में सेंट्रल लेवल पे जो दो चीज़ें हैं वो है, पहली लोकसभा और दूसरी होती है राज्यसभा, ठीक है। जो पीएम बनते हैं, प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, वो लोकसभा से बनते हैं। अब लोकसभा के इलेक्शंस कैसे होते हैं कि जो पूरा कंट्री है उसको हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। पूरा कंट्री को कैसे करा हमने, डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। मान लो इंडिया लोकसभा के हिसाब से 545 पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, 545 कॉन्स्टिट्यूएंसी में। अब ये four, four hundred, 545 ही क्या है, लोकसभा की सीट्स। अब ये डिवाइड कैसे हुआ था, ये इनिशियल पॉपुलेशन के हिसाब से डिवाइड हुआ था। तो लोकसभा के अंदर कितनी सीट्स हो गई, 545 सीट्स हो जाती हैं। तो ये 545 सीट्स के लिए जो सीट्स जीतता है उसको हम बोलते हैं एमपी।
That is member of parliament. और उसके अलावा जो राज्यसभा के मेंबर होते हैं उनको भी एमपी ही बोला जाता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। राज्यसभा के डायरेक्ट इलेक्शंस नहीं होते हैं, लोकसभा के ही डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। ठीक है, डायरेक्ट इलेक्शन किसके? सिर्फ लोकसभा के, राज्यसभा के नहीं होंगे। राज्यसभा में बाद में सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से होता है, वो हम अभी देखेंगे। अभी मेन आप समझिए कंट्री लेवल पे लोकसभा होते हैं, लोकसभा इलेक्शन से ही जो prime minister of the country है वो चूज किया जाता है। 545 सीट्स होते हैं जिन पे डायरेक्ट वोटिंग होती है और जो उससे जीतते हैं वो बनते हैं एमपी, यानी कि member of parliament. Member of parliament समझ में आया? एक तो जो लोकसभा से जीतते हैं वो, और दूसरा जो राज्यसभा के अंदर मेंबर्स होते हैं उनको भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोला जाता है। एमपी समझ में आया। अब आता है वर्ड एमएलए। अब एमएलए का फुल फॉर्म है लेजिस्लेटिव असेंबली। तो जैसे बेटा पूरे कंट्री लेवल पे लोकसभा होता है ना, वैसे ही एक जो स्टेट लेवल पे होता है वो होती है लेजिस्लेटिव असेंबली। लेजिस्लेटिव असेंबली। अब लेजिस्लेटिव असेंबली को ही हिंदी में हम बोलते हैं विधानसभा। ठीक, क्या बोलते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली को हिंदी में? विधानसभा। तो स्टेट लेवल पे जो इलेक्शंस होते हैं किसके? चीफ मिनिस्टर के, वो किससे होते हैं? लेजिस्लेटिव असेंबली से होते हैं। तो और जो आ, इससे सीएम चूज होते हैं, उसके अलावा जो लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स जीतते हैं उन्हें एमएलए बोलते हैं, यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। ठीक है, अब लोकसभा समझ में आया और हमें क्या समझ में आया? विधानसभा, यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली। अब सेंट्रल लेवल पे होता है एक राज्यसभा और आता है, उसके मेंबर्स डायरेक्ट इलेक्ट नहीं होते हैं, जो ऑलरेडी लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर होते हैं यानी कि एमएलए होते हैं, एमएलए ही उनको रिकमेंड करते हैं। और उसके अलावा भी कुछ कुछ प्रोसीजर होते हैं कि राज्यसभा का मेंबर कौन बनेगा। तो सेंट्रल लेवल पे दो कौन सी चीज़ें हो गई? लोकसभा और राज्यसभा। मेन लोकसभा है क्योंकि इसी से ही इलेक्शंस होते हैं। और स्टेट लेवल पे भी अब दो चीज़ें होंगी, लेजिस्लेटिव असेंबली तो होगी ही होगी, और कहीं कहीं पे आपने विधानसभा के साथ एक नाम सुना होगा, विधान परिषद। ठीक है, विधान परिषद क्या होता है? जैसे सेंट्रल लेवल पे राज्यसभा होती है ना, वैसे ही स्टेट लेवल पे होता है विधान परिषद, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम लेजिस्लेटिव काउंसिल। ठीक है, अब लेजिस्लेटिव काउंसिल इंडिया के अंदर ओनली सिक्स स्टेट्स में है, सिर्फ छः स्टेट्स में है। छः स्टेट्स कौन कौन से हैं? पहला स्टेट जो आपका है वो है यूपी और बिहार। यूपी बिहार तो होंगे ही होंगे क्योंकि काफ़ी पॉपुलेशन है इनकी। फिर है आपका आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के बराबर में कौन? तेलंगाना।
और उसके अलावा दो और हैं, कर्नाटका और महाराष्ट्र। ठीक, यूपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका और महाराष्ट्र, ये छह हमारे स्टेट्स हैं जिनके पास लेजिस्लेटिव काउंसिल है। पहले जम्मू एंड कश्मीर के पास भी थी, बट अभी जब जम्मू कश्मीर का बाइफर्केशन हुआ है तो इसके अंदर फिलहाल लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। इतना समझ में आता है? अब इसी की बात हम पूरे चैप्टर में करेंगे, बेसिक ये बहुत ज़रूरी था। सो, अब हम क्या करते हैं, हम रिप्रेजेंटेटिव्स चुनते हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के, यानी कि मान लो 545 मेंबर्स जो थे लोकसभा के, उसके अंदर हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक सीट है, तो उस एक सीट के लिए हम वोट करते हैं। आप जो वोटिंग करने के लिए जाते हैं, आप तो नहीं जाते होंगे या मैं भी जाते भी होंगे, तो हम वोटिंग क्या करते हैं, उस एक पर्टिकुलर बंदे को वोट देते हैं, उसे एमपी या एमएलए बनाते हैं और फिर वो हमारे हिस्से के डिसीजंस, यानी कि हम सबको एज अ रिप्रेजेंटेटिव, हम सबका रिप्रेजेंटेटिव वो लोकसभा में या फिर वो लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा में हमारी बात रखते हैं। अब देखिए जो इलेक्शंस हैं वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस का बहुत इम्पॉर्टेंट हिस्सा होते हैं। अब देखिए कार्टून बना रखा है, उन्होंने कहा है कि इलेक्शंस डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, त्यौहार के जैसे हैं। तो फिर इलेक्शन के टाइम पे इतना चाउस क्यों मच जाता है? कहीं ऐसे सीटें बट रही है, कहीं पैसे बट रहे हैं, एमएलए खरीदे जा रहे हैं, एमपी खरीदे जा रहे हैं, तो ये सब क्या है? तो बेटा देखो ये थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो है ही। अब इस चीज़ को सॉर्ट आउट कैसे करना है ये हमें देखना है। सो, अब इंडिया के अंदर डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है, यानी कि 130 करोड़ जनता का वोट ले पाना एक साथ किसी एक डिसीज़न में, दैट इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. और डेली के ही डिसीजंस लेने पड़ते हैं, कई बार तो बहुत क्विक डिसीजन। तो हम क्या करते हैं, एक रिप्रेजेंटेटिव हमारे एरिया का चूज़ करते हैं जो हमें रिप्रेजेंट करता है लोकसभा या फिर विधानसभा के अंदर। अब जो एंशिएंट सिटी स्टेट्स हैं ग्रीस की, वहाँ पे डायरेक्ट डेमोक्रेसी ही होती है, वहाँ पे लोग डायरेक्ट वोट ही देते हैं। उसके अलावा इंडिया के अंदर जो ग्राम सभा होते हैं वहाँ पर भी डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है। बट ये जो this kind of direct democracy है वो तब नहीं हो सकती जब करोड़ या लाख्स ऑफ पीपल को वोट देना होता है। इसीलिए यूजुअली पीपल रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम जो है वो बनाया जाता है। अब ये एक ऐसा अरेंजमेंट है जहाँ पे सिटीजन्स अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज़ कर रहे हैं जो गवर्न और एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं कंट्री को हमें रिप्रेजेंट करके। यानी कि सिटीज़न का रोल क्या है, एक लिमिटेड रोल है, जो मेजर डिसीजंस हैं या रनिंग है उनका रोल कहाँ तक सीमित है, एक अच्छा रिप्रेजेंटेटिव चूज़ करने तक। बट ये भी सबसे बड़ी चीज़ होती है, अगर आपने एक अच्छा रिप्रेजेंटेटिव चूज़ कर लिया है तो आपका एरिया ज़रूर डेवलप होता है। अब सेकेंड क्वेश्चन क्या है, देखिए सेकेंड क्वेश्चन अभी हमने देखा था कि क्या हम इलेक्शंस तब होल्ड कर सकते हैं विदाउट हैविंग डेमोक्रेसी।
तो आंसर इज़ ठीक है हाँ कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ है जो ELECTION होल्ड करती हैं। अब यहाँ पे जो so called non democratic rulers हैं, वो खुद को सिर्फ़ डेमोक्रेटिक दिखाने के लिए ये काम करा करते हैं। सो, उसके अलावा Constitution की बात कहाँ पर आती है कि Constitution बेसिक रूल्स डिसाइड करते कि किस तरीके से ELECTION होने। तो बेसिक रूल क्या डिसाइड करा है हमारे Constitution ने कि who is eligible to vote, कौन वोट दे सकता है। तो वोट कौन दे सकता है, उसके अंदर कुछ चीज़ें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है अठारह साल से ऊपर कोई भी दे सकता है, वो किसी भी जेंडर का, कलर का, कास्ट का हो सकता है। Who is eligible to contest election लड़ कौन सकता है। Who is to supervise election, election का सुपरविजन कौन करेगा, देख रेख कौन करेगा, और वोटर्स किस तरीके से अपना रिप्रेजेंटेटिव चूज़ करेंगे, डायरेक्टली चूज़ करेंगे, इनडायरेक्टली चूज़ करेंगे, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से करेंगे या अदर तरीके से करेंगे, और किस तरीके से वोट काउंट होंगे। क्या हर के वोट की वैल्यू वन ही होगी, या मान लो किसी के वोट की वैल्यू टेन है, किसी के वोट की वैल्यू हंड्रेड है, किसी की वोट की वैल्यू माइनस वन है, ऐसा है क्या कुछ? तो ये सारी चीज़ें जो है वो Constitution में ऑलरेडी निर्धारित है। अब गोलू भैया को फिर से परेशानी हो गई, ये पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे, इनको सिर्फ दुनिया भर की तमाम राजनीति में चलना है। अरे बेटा, मन कर रहा है तुमको चाट लगा के कहें कि इन सब में मत पढ़ो, पढ़ाई लिखाई करो, I S Y S बनो। ये क्या बेटा, आई ए एस बनने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। ये कह रहे हैं कि ये सब चीज़ Constitution में लिखने की ज़रूरत ही क्या है, मतलब ये सारी चीज़ें पार्लियामेंट भी तो डिसाइड कर सकती है। जैसे जो पार्टी रूल कर रही है वही डिसाइड कर ले अगली बार कैसे ELECTION होने। तो बेटा, मेरा प्यारा बुद्धू बेटा, मेरे प्यारे तारे ज़मीन पर, अगर जो पार्टी रूल कर रही है तो वो तो सारे ELECTION के रूल्स अपने हिसाब से ही बना देगी, फिर तो हमेशा वही पार्टी रूल करती रहेगी। समझ में आया? यस मैम, बिल्कुल समझ में आ गया। चलो फिर आगे बढ़ते हैं बेटा। सो Constitution में बेसिक रूल्स डिफाइन करती हैं। अब most of the democratic institutions जो हैं, जैसे कि Constitution ऑफ इंडिया, यहाँ पे भी इन सब क्वेश्चन के आंसर हमको पता होते हैं। तो फर्स्ट थ्री क्वेश्चन हैं कि इलेक्शंस कैसे होंगे, फेयर कैसे होंगे, फ्री कैसे होंगे, ऐसा नहीं है कि आपको वोट देने के लिए पैसे देने पड़ते हैं। और लास्ट टू क्वेश्चन है कि representation होगा कैसे। अब देखिए इसमें ये क्या कह रहे हैं कि एक एक्टिविटी टाइप दे रखी है आपको, ये आप पढ़ लीजिए, बहुत ईजी सी एक्टिविटी है, आप इसको कर सकते हैं चाहें तो। अब ELECTION सिस्टम इन इंडिया, अब देखिए बहुत सारे डिफरेंट मेथड हैं इलेक्शंस की, ऑब्वियस सी बात है, यानी कि किसी कंट्री में किसी तरीके से हो रहा है, किसी कंट्री में किसी तरीके से हो सकता है। तो एक सिस्टम होता है हर कंट्री में ELECTION कंडक्ट करने का। अब देखिए आपको कई बार लगा होगा you may have wondered कि जो Constitution है उसके अंदर ये सारी चीज़ें राइट करने की ज़रूरत क्या है, या फिर how the votes are counted, vote कैसे काउंट होंगे, रिप्रेजेंटेटिव कैसे इलेक्ट होंगे, ये बहुत ऑब्वियस नहीं था बेटा? नहीं, बिल्कुल भी ऑब्वियस नहीं था। अगर बहुत ऑब्वियस चीज़ें भी थी ना तो उसका रिटर्न में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि कभी भी किसी को भी अगर ज़्यादा पावर मिलता है तो उसका पहला थॉट यही आता है कि मुझे यहाँ पे रूल करना है। तो ये कह रहा है कि क्या इतना ईजी नहीं था कि जिसको सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वोट मिलेंगे उसको इलेक्ट कर लिया जाएगा? सुनने में बहुत आसान लगता है बट ऐसा है नहीं। कुछ चीज़ें डिवाइड होना ज़रूरी है, कुछ थॉट्स डिवाइड होने ज़रूरी हैं। सो, अब किस तरीके से ये थॉट्स वगैरह डिवाइड होंगे, अब देखिए एक और एक्टिविटी दे रखी है। अब इसमें क्या दे रखा है, आप एक मॉक ELECTION लड़िए। मॉक ELECTION में क्या देखिए कि अगर आपको सीआर चुनना है, क्लास रिप्रेजेंटेटिव, चार चार सीआर चुनने हैं आपको। अब ईच स्टूडेंट का वन वोट है, तो जिन चारों को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे वो सीआर बन जाएगा। ये तरीका भी ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि हर स्टूडेंट के पास चार वोट हैं, अब उसकी मर्जी है वो चारों एक को ही दे या चार जने में बांटे या एक को तीन दे दे दूसरे को एक दे दे, ऐसा कुछ। तीसरा क्या है कि वोटर क्या करेगा, प्रेफरेंस रैंकिंग करेगा, जो कि राज्यसभा में होती है। बेटा अनहद इम्पॉर्टेंट पॉइंट, प्रेफरेंस रैंकिंग, इसको आराम से डिटेल में समझने की हमें ज़रूरत है। पहले तो आप सिंपल ये समझ लीजिए कि वन टू थ्री फोर उसको अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से चारों को लगा देना है कि मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस पे ये है, मेरी सेकंड प्रेफरेंस पे ये है, थर्ड पे ये है, फोर्थ पे ये है। इसको डिटेल में हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। अब क्वेश्चन ये क्या पूछते हैं कि क्या चारों मेथड से रिजल्ट एक ही आएगा या डिफरेंस आएगा? बेटा सौ प्रतिशत चांसेस है डिफरेंस आने के, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं। सो हो सकता है सेम भी आ जाए बट चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो जो ELECTION का टाइप है, जो चॉइसेस का टाइप है, वो डिफरेंट हो सकता है डिफरेंट जगहों पर। और विनर ऑफ द गेम कौन होगा ये लास्ट में डिफाइन होगा कि अब कुछ एक मुद्दे ये आते हैं कि ऐसे रूल्स क्या मेजॉरिटी को फेवर कर रहे हैं या कुछ रूल्स क्या माइनॉरिटीज़ को फेवर कर रहे हैं। भाई ठीक है, ये मुद्दे तो आएंगे ही, बट डेमोक्रेसी का मतलब ही क्या है, ऐसी सरकार जो majority of the government choose कर रही है और जो माइनॉरिटी का भी ध्यान रख रही है। अब देखिए ये अखबार है, इस अखबार में क्या है कि पहली बार कांग्रेस को तीन चौथाई बहुमत, यानी कि आप ये देखो 1984 में जो इलेक्शंस हुए थे वहाँ पे कांग्रेस को three upon four, three fourth seat मिल गई थी टोटल। आप ये देखिए कांग्रेस पार्टी को 543 लोकसभा सीट्स में से, अब मैंने तो आपको 545 बोला था, ये 543 कैसे बेटा? दो सीट्स एंग्लो इंडियंस की होती है, उसका अलग कंसेप्ट है एक छोटा सा।
सो 543 में से 415 सीट्स जीत गए, यानी कि 80 परसेंट से भी ज़्यादा सीट इन्होंने जीत ली। अब आपको लगेगा भाई 80 परसेंट से ज़्यादा सीट्स जीती है तो 80 परसेंट से ज़्यादा वोट्स भी होंगे। बेटा धोखा खाने के लिए तैयार हो जाओ, कांग्रेस पार्टी को वोट सिर्फ 48 परसेंट मिले थे। अब आप सोचेंगे 48 परसेंट वोट में मतलब 80 percent seats, how is it this possible? अब दीदी को भी ये लग रहा, अरे मैया रे, कहाँ गई दीदी? अरे अरे मैया रे, मतलब पचास परसेंट से भी कम वोट और अस्सी परसेंट से ज़्यादा सीट, यह तो नाइंसाफी है। तो हाँ जी, नाइंसाफी है या नहीं है ये आप अभी डिसाइड करिए। ये देखिए, वो ब्यौरा कुछ इस टाइप से था। 48 परसेंट वोट मिले हैं कांग्रेस को, सीट से फोर वन फाइव, बीजेपी को seven point four percent votes, seats हैं दो, जनता दल को सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट और सीट्स है टेन। और यहाँ तो देखिए आप, सीपीआई जो कम्युनिस्ट पार्टी है फाइव पॉइंट सेवन परसेंट वोट है, बाईस सीट्स हैं। अब आपको लगेगा कि ये हो कैसे जाता है, तो देखिए इसके नीचे दे रखा है कि एंटायर कंट्री 543, इसमें तो क्या ही समझ में आएगा, मैं बताती हूँ आपको। अब हमने क्या देखा कि लोकसभा को 545 या 543 रखो जिस पे कॉन्टेस्ट हो रहा है, दो एंग्लो इंडियंस की हैं, तो 540 पूरे इंडिया को 543 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। ठीक, अब मान लो 543 में एक ये हूँ मैं और एक ये है मेरी फ्रेंड और एक ये है उसकी भी फ्रेंड, यानी कि हम तीनों फ्रेंड हैं, हम तीनों अलग अलग एरिया में हैं। तो हमारे एरिया में एक सीट है, उसके एरिया में एक सीट है और तीसरी फ्रेंड के एरिया में एक सीट है। अब हमारे एरिया में जो थे, मान लो चार जनों ने इलेक्शन लड़ा, हमारा एरिया है, चार जनों ने इलेक्शन लड़ा, मान लो लल्लू प्रसाद, मल्लू प्रसाद, मुन्नू प्रसाद, चुन्नू प्रसाद, इन चारों ने इलेक्शन लड़ा। अब हंड्रेड वोट्स थे मान लो हमारे एरिया में, अब हंड्रेड वोट्स में इनको मिले थर्टी वोट्स, ठीक, इनको मिले ट्वेंटी वोट्स, इनको मिले ट्वेंटी फाइव वोट्स और इनको मिले ट्वेंटी फाइव वोट्स। अब देखिए जो विनर कौन होगा, विनर होगा लल्लू प्रसाद। लल्लू प्रसाद क्यों जीतेगा? क्योंकि ये जो सिस्टम है ना, प्लूरैलिटी सिस्टम, इसमें फिफ्टी परसेंट प्लस वन नहीं देखते। फिफ्टी परसेंट प्लस वन का मतलब था कि इसको फिफ्टी वन सीट्स मिलना था। यहाँ पे हम जो सिस्टम देखते हैं वो फिफ्टी परसेंट प्लस वन का सिस्टम है ही नहीं। यहाँ पे सिस्टम है जो जीता वही सिकंदर, बाकी सब बंदर। यानी कि ये जो वोट्स थे, भले ही ये सत्तर परसेंट वोट्स हैं, but these all are waste.
ये सब कुछ वेस्ट है, क्योंकि विनर कौन है? विनर है हमारा लल्लू प्रसाद। अब सीट्स इसको सिर्फ तीस मिली, सॉरी वोट्स इसको सिर्फ तीस मिले, पर तीस वोट पर भी ये क्या है, यहाँ का विनर है। अब देखिए यहाँ पे उसको सिर्फ तीस परसेंट वोट मिले थे, फिर भी उसको सीट मिल गई। ऐसे ही मान लो पूरी कंट्री में हो सकता है कहीं पे पच्चीस परसेंट पे ही किसी को सीट मिल जाए, कहीं पे बीस परसेंट पे भी किसी को सीट मिल जाए, मान लो बहुत ही सारे कैंडिडेट्स थे। तो लोकसभा में ओवरऑल तो आपको 545 में से 273 सीट्स चाहिए, बट ये 273 सीट्स 50 परसेंट प्लस वन से नहीं आ रहे हैं, ये तो सिंपल आपका जो वोटिंग है उससे आ रहे हैं। यानी कि हो सकता है आपको वोट्स जो है वोट्स का परसेंटेज कम हो, बट सीट्स अगर आप ज़्यादा जीत गए हैं तो दैट्स वाई ये सीट आपकी मेजॉरिटी में हो गई है। तो इस चीज़ से बहुत फ़र्क पड़ता है कि आप कौन सा सिस्टम अपना रहे हो। हम प्लूरैलिटी सिस्टम अपना रहे हैं, इसमें जो वोट्स का परसेंटेज है और जो सीट्स का परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा वेरी कर सकता है, वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हो सकता है। सो, इस चीज़ के लिए हमको टोटली तैयार रहना होता है। दैट्स वाई जो कांग्रेस थी उसको वोट तो 48 परसेंट ही मिले, बट उस 48 परसेंट वोट पर भी वो 80 परसेंट सीट्स जीत गए। क्यों जीते? क्योंकि जो एरिया में इलेक्शन हो रहे हैं वो 50 परसेंट प्लस वन पे नहीं हो रहे हैं, वो हो रहे हैं जो जीता वही सिकंदर, बाकी सब बंदर। समझ में आया ये छोटा सा प्यारा सा कंसेप्ट? तो ये यही कह रहे हैं कि सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी को 543 में डिवाइड कर दिया है और एक रिप्रेजेंटेटिव आता है और जो हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट लेता है उसको इलेक्ट कर दिया जाता है। यही चीज़ यहाँ पे उन्होंने पूरा डिस्कस कर रखा है। और इस सिस्टम को first past the post F P T P system बोलते हैं या फिर प्लूरैलिटी सिस्टम बोलते हैं। अब this is a method of election जो कि प्रिस्क्राइब किया गया है Constitution के द्वारा। यही मेथड हमारे हमारा Constitution बताता है। सो, अब हम जाते हैं कि कांग्रेस पार्टी जो थी, ये वही उन्होंने पूरा डिस्क्राइब कर रखा है। हो सकता है कि ये 25 परसेंट वोट पर भी 80 परसेंट सीट जीत सकते थे, this may also be possible. So एक तो ये होता है प्लूरैलिटी सिस्टम, एक होता है प्रोपोर्शनल REPRESENTATION। प्रोपोर्शनल REPRESENTATION क्या होता है, जैसे इसराइल में चलता है। इसराइल में क्या है कि उन्होंने सीट भी डिवाइड नहीं किया, उन्होंने सिंपल पार्टी डिवाइड कर दी। अभी तो क्या है, मैंने जैसे अपने एरिया में वोट किया तो मैंने उस पार्टी के लिए वोट नहीं किया था, मैंने उस बंदे के लिए वोट किया था, मैंने लल्लू प्रसाद के लिए वोट किया था। बट इसराइल में लोग पार्टी के लिए वोट करते हैं। वहाँ क्या है, वहाँ पे पूरी कंट्री को कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड ही नहीं किया, उस पूरी कंट्री को वो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी मानते हैं।
और जितनी भी पार्टी हैं, मान लो वहाँ आठ दस जो भी पार्टी हैं, तो लोग डायरेक्ट सिर्फ पार्टी को वोट दे रहे हैं, पार्टी का कोई चेहरा नहीं है। हाँ ठीक है, इनडायरेक्ट सबके चेहरे हैं, बट पार्टी का डायरेक्ट कोई चेहरा नहीं है, तो वो डायरेक्ट पार्टी को वोट करें, डायरेक्ट पार्टी को वोट करें। अब जब पूरे कंट्री के वोट्स निकल जाते हैं, पूरे कंट्री के डायरेक्ट वोट्स निकल जाते हैं, फिर वो पार्टी में परसेंटेज वाइज डिवाइड हो जाते हैं कि फलाना पार्टी को पचास परसेंट वोट मिले, फलाना पार्टी को चालीस परसेंट वोट मिले। फिर उस हिसाब से जो पार्टी जीतती है वो विनर होती है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी पार्टी के मेंबर होंगे अब जो उनका REPRESENTATION सिस्टम होगा। मान लो ठीक है, इस पार्टी को सिक्सटी परसेंट वोट मिले तो ये पार्टी विनर है, मेजॉरिटी सीट इसके पास है, सिक्सटी परसेंट और जो सीट्स हैं ये रखेगा, बट फोर्टी परसेंट जो सीट्स हैं ना उसमें अदर्स लोग भी बैठते हैं। इसीलिए यहाँ पे जो मोस्टली गवर्नमेंट बनती है वो कोलिशन गवर्नमेंट बनती है, यानी कि एक साथ मिल के वर्क करने वाली गवर्नमेंट बनती है। एक और, अ, जो ये एक और कंसेप्ट है यही है प्रोपोर्शनल REPRESENTATION का, कि किस तरीके से उन्होंने काउंट करा है उसके बाद ये डालते हैं। तो इसराइल और नीदरलैंड जैसी कंट्री ये वाला सिस्टम को फॉलो करती है। अब ये क्या कह रहे हैं कि this is very confusing, MLA कौन, एमपी कौन, तो हमें पता है एमएलए कौन जो स्टेट लेवल पे member of legislative assembly, MP कौन जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। अब उसके अलावा जो ये मेथड है इसमें एक मेथड और होता है मल्टी मेंबर। मल्टी मेंबर में क्या होता है कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से आप तीन चार जन भी सिलेक्ट कर सकते हो, जो कोलिशन टाइप की गवर्नमेंट हो सकती है कि ईच पार्टी क्या करेगी, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट प्रिपेयर करेगी कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में कितने जने चाहिए। तो हो सकता है कि उसी पार्टी के जने वहाँ से चूज़ हों, या हो सकता है एक जना उसकी पार्टी का चूज़ हो जाए, एक जना दूसरे की पार्टी का चूज़ हो जाए। सो, अ, ये भी कि, किस बेसिस पे दिया जाता है, on the basis of polls, on the basis of votes दिया जाता है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है मल्टी मेंबर वाला, वो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लूरैलिटी वाला सिस्टम और उसके अलावा जो हमारा इसराइल में फॉलो हो रहा है that is proportional REPRESENTATION system. Israel के प्रोपोर्शनल REPRESENTATION को इन्होंने डिस्क्राइब कर रखा है। अब मल्टी पार्टी यहाँ पे जो होती है कोलिशन, एक तरीके से मल्टी पार्टी कोलिशन गवर्नमेंट बनती है, बट सीट्स आपको यहाँ पे जो, अ, बेस बनाने के लिए या सीट्स लेजिस्लेचर में होने के लिए कम से कम one point five percent votes मिलने चाहिए। सो ये देखिए दो हज़ार तीन के ELECTION का दे रखा है, लिकुद को थर्टी सेवन सीट्स मिली थी, शास को ग्यारह, इस टाइप से ये सीट डिस्ट्रीब्यूटेड हुई, टोटल एक सौ बीस सीट्स थी। सो, अब इंडिया में we have adopted plurality system, plurality system है इंडिया में।
और यहाँ पे इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशन प्रिस्क्राइब क्या करेगा? एक थर्ड कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है जिससे हम प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट या फिर राज्यसभा या फिर विधान परिषद के इलेक्शंस करवाते हैं। वो क्या होते हैं वो हम देखेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में। अभी हम कंपैरिजन देख लेते हैं एफपीटीपी जो है और पीआर, एफपीटीपी या फिर जो पीआर सिस्टम ऑफ इलेक्शन है उनका कंपैरिजन हम क्या करते हैं, पीआर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, एफपीटीपी जो प्लुरलिटी सिस्टम है। एफपीटीपी में कंट्री को जोग्राफिकल यूनिट्स में डिवाइड कर देते हैं, पीआर में उन सबको एक ही मानते हैं। एफपीटीपी में जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक रिप्रेजेंटेटिव होता है, जबकि पीआर में एक से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा परसेंटेज ऑफ वोट्स पे। और प्लुरलिटी में जो वोटर है वो वोट करेगा कैंडिडेट के लिए और प्रोपोर्शनल में वोटर वोट करता है पार्टी के लिए। प्लुरलिटी में पार्टी को ज़्यादा सीट्स मिल सकती है, वोट्स कम मिलते हैं, बट प्रोपोर्शनल में जितने परसेंट ऑफ सीट होंगी उतने ही परसेंट ऑफ वोट होंगे। अब प्लुरलिटी में हो सकता है कैंडिडेट जो जीता है उसको मेजॉरिटी नहीं मिली है, यानी कि fifty percent plus one votes नहीं मिले हैं, जबकि जो प्रोपोर्शनल है उसमें हमेशा कैंडिडेट को मेजॉरिटी मिलती है, फिफ्टी परसेंट प्लस वन ही मिलता है। अब प्लुरलिटी की एग्जांपल कौन, यूके या इंडिया? यूके कौन, ब्रिटेन, इंग्लैंड, हमने उन्हीं से ही कॉपी किया था ये सिस्टम। और जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है उसके एग्जांपल है इसराइल या फिर नीदरलैंड्स। सो इस पार्ट को हम यहीं तक रखते हैं। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आए कंसेप्ट तो मैं सजेस्ट करूँगी आप ये वीडियो दो या तीन बार देखें और आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा टफ है, बहुत ज़रा सा, बट इंटरेस्टिंग बहुत है। सो ये चैप्टर समझ में आ गया तो सब समझ में आ गया। So I meet you all in my next video. So thank you so much, take care.